नमस्कार दोस्तों, आई होप गाइस आप सभी बहुत अच्छे होंगे। इलॉन मस्क ने प्रमोट किया है pi network को और दोस्तों अभी के टाइम में डॉज कॉइन को इलॉन मस्क बिल्कुल सपोर्ट नहीं करने वाले, इन्होंने डिनाइल दे दिया है। और जो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट बन चुका है वो pi network बन चुका है। इस चीज़ को लेके ऑफिशियल आर्टिकल भी आ चुका है और उसके साथ वेब थ्री को लेके और ब्लॉकचेन को लेके एक बहुत बड़ा कॉन्फ्रेंस होने जा रहा है, जिसका मैं प्रूफ आप सभी को दिखाऊंगा और आप सभी किस तरीके से बाय कर सकते हो एनएफटी को स्टेप बाय स्टेप मैं आप सभी को बताऊंगा। और उसके साथ केवाईसी को लेके बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, तो उनके भी सोल्यूशंस आज की वीडियो के अंदर आप सभी को मिलने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, वीडियो को स्किप करोगे तो चीज़ों को मिस कर दोगे। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर ले। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। एंड गाइस अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ जो कि पाईचेन इंटरनेशनल की तरफ से आ चुका है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि एनएफटी को आप कैसे बाय कर सकते हो pi ब्राउजर के अंदर, और ये pi फाइंड करके आप सभी को देखने को मिलेगा पीसीएम के अंदर। ठीक है, सबसे पहले बेसिकली आपको करना क्या है, आप सभी को pi ब्राउजर ओपन करना है और उसके बाद आप सभी को सर्च टैब पे जाके एच टी टी पी एस करके सर्च करना है और उसके बाद आपको सर्च करना है pi N F T dot A R T art. ये जैसे आप सर्च करोगे तो लोडिंग करेगा, लोडिंग के बाद आप सभी को कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। फिर आपको गो पे क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ करना है। ठीक है, जैसे ही अलाउ करोगे तो आपको यहाँ सक्सेस का ऑप्शन देखने को मिलेगा और इस टाइप का कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। और नीचे की साइड में आप सभी को स्टोर का ऑप्शन दिखेगा, स्टोर पे आपको क्लिक करना है और उसी के ऊपर में pi पेमेंट करके देखने को मिलेगा जो कि येलो में है। इस पर आप जाके pi पे करोगे। ठीक है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको अलाउ करने के लिए बोलेगा, तो आप सभी को यहाँ पे अलाउ करोगे और यहाँ पे बेसिकली 60 सेकंड का आपको टाइमर होता है, बट इससे पहले हो जाता है। फिर आपको pi को सेंड करना है जैसा कि यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे एक नोट लिखा गया है, you can not paste your passphrase but rather you have to use either face ID और फिंगरप्रिंट टू ऑथेंटिकेशन। ऑथेंटिकेशन के लिए फिंगरप्रिंट यूज कर सकते हो और अपना फेस लॉक यूज कर सकते हो। ठीक है, आप सभी अपना 24 नंबर का पास फ्रेज कभी मत डालना, ये कभी भी आपसे pi नहीं पूछता है। ठीक है, और जो पूछेगा तो समझ लेना कि ये स्कैमर्स के अकाउंट है। उसके बाद आप सभी को यहाँ पे बाउचर्स वगैरह का देखने को मिलेगा जो कि आपको सिंपली pi एनएफटी करके सर्च करना है। और यहाँ पे आप सभी जिसको भी रेफर वगैरह करते हो तो उसका आप डिटेल्स यहाँ पे डाल सकते हो, जिससे कि आपको भी बेनिफिट होगा, उसको भी बेनिफिट हो जाएगा। अब हम चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे बेसिकली आप सभी देखो ब्लॉकचेन का एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ था नाइनटीन्थ वर्ल्ड ब्लॉकचेन करके, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को आई मीन रिप्रेजेंट किया गया था कि एनएफटी कैसे काम करती है, ब्लॉकचेन कैसे काम करती है और हम क्या स्पेशल दे रहे हैं, मतलब pi ब्रिजेस क्या स्पेशल दे रहा है मार्केट के अंदर, क्योंकि मार्केट के अंदर बहुत सारी ब्लॉकचेन है, बहुत सारी एनएफटीज है, बट हम क्या यूनिक कर रहे हैं वो चीज़ इन्होंने एज अ रिप्रेजेंट की थी। और उसके साथ यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं केवाईसी के बारे में, क्योंकि सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम हुई है वो केवाईसी को लेके ही है। और यहाँ पे बताया जा रहा है pi को team kindly remind the significant and purpose of hashtag KYC to verify the authenticity of pioneers within the Pi network ecosystem.
मतलब pi के अंदर जितने भी लोग आएंगे प्रॉपरली एक तरीके से वेरीफाई करके आएंगे कि हाँ ये रियल अकाउंट्स है, क्योंकि अभी जिस तरीके से pi की पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है उस हिसाब से pi के अंदर स्कैमर्स बढ़ते जा रहे हैं। स्कैमर्स के बढ़ने से बेसिकली हमें क्या लॉस होगा, फॉर एग्जांपल मान के चलो 100 अकाउंट्स जाते हैं वेरिफिकेशन के लिए, उसमें से 70 से 80 अकाउंट एज अ स्कैमर्स के होंगे और 20 अकाउंट्स रियल होंगे जिसमें आपने कॉइन्स को माइन किया होगा। बट आपने तो सालों से माइन किया है, बट जो स्कैमर है उसने कुछ ही घंटों के अंदर या कुछ ही दिनों के अंदर आपसे 10-15 गुना या 100 गुना कॉइन्स माइन करके बैठा है। और जैसे ही उसका अकाउंट वेरीफाई होगा और pi की वैल्यू बहुत अच्छी आएगी तो उसके बाद आपको जितना प्रॉफिट नहीं होगा उससे ज़्यादा प्रॉफिट उसको होगा। तो ओवरऑल क्या होगा कि जो pi का इकोसिस्टम है वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप खुद सोचो कि बहुत ज़्यादा कॉइन्स किसी के पास है और किसी के पास बिल्कुल लिमिटेड कॉइन्स है। तो इससे ये नोटिस करोगे कि जो रियल कॉइन्स है वो गलत हाथों में जाएंगे, मतलब गलत हाथों में गलत नंबर जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक pi मान लो पचास डॉलर का आता है तो वहाँ पे उसके पास हज़ारों pi के कॉइन्स है फेक, बट उसको वैल्यू तो पूरी मिलेगी बट आपको कम वैल्यू मिलेगी क्योंकि आपके पास कम है। तो इससे लॉस आपको होगा और उनको प्रॉफिट होगा, और ओवरऑल जो लॉस होगा वो pi को टीम को भी होगा, जिससे कि pi आगे तक बढ़ नहीं पाएगा। इसीलिए जो pi की जो केवाईसी है बहुत ही तरीके से की जा रही है। यहाँ पे इस तरीके से एल्गोरिदम को बनाया गया है कि ये हेल्प करे जितने भी फ्रॉड अकाउंट है, जितने भी फ्रॉड एक्टिविटीज़ है, मनी लॉन्ड्रिंग है, इन सभी चीज़ों को बंद किया जाए, जिससे कि रियल पाइनियर्स को वैल्यू मिले और रियल पाइनियर्स का अकाउंट वेरीफाई हो। इसी वजह से यहाँ पे ऑटोमेशन को अनेबल किया जा रहा है, जो कि वी एटीन और वी ट्वेल्व not पे काम करता है, जिससे कि आपका बहुत फास्ट केवाईसी वेरीफाई हो जाएगा। एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि वेब थ्री को लेके आ चुका है। यहाँ पे बेसिकली बताया जा रहा है here is a typical example of Pi Network's development in building a web three social crypto currency ecosystem. जो अभी आप यूज करते हो वो वेब टू के अंदर आता है, जैसे कि फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर हो गया, ये सारी चीज़ें इसी के अंदर आती है। जैसा कि यहाँ पे बताया जा रहा है फेसबुक, टीवी हो गया, ट्रेनिंग, यूपी टॉक्स ट्रेनिंग हो गया, एनालिटिक्स हो गया, नेटवर्क हो गया, पॉडकास्ट हो गया, ऑनलाइन मैगजीन्स हो गया, आरआरएस फीड हो गया, यूट्यूब हो गया, प्रेस रिलीज हो गया, ये सारी चीज़ें हमें इसके अंदर देखने को मिलती है। बट जैसे ही वेब थ्री आएगा ये एक अलग ही लेवल पे ले जाएगा और इसी चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है Pi Network is a pioneering project in the realm of social crypto currency within the web three landscape. It aims to create a decentralized and inclusive network that empower individual to engage in a new form of digital. मतलब जितनी भी यहाँ पे ट्रांजैक्शंस होंगी, जितनी भी यहाँ पे टेक्नोलॉजीज होंगी, वो बहुत आप सभी को नेक्स्ट लेवल फास्ट देखने को मिलेगी। जिस तरीके से आपने फाइव जी को यूज़ किया होगा तो कितना फास्ट है, और ऐसा नहीं है कि फाइव जी अब रहेगा, कुछ टाइम के बाद सिक्स जी भी आएगा। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है एक टाइम के बाद, और उस टाइम से पहले ही इस सारी चीज़ों को प्रिपेयर किया जा रहा है। pi network जो एन एफ टी क्रिएट कर रहा है, जो एज अ वेब थ्री क्रिएट कर रहा है। ये आने वाले चार पाँच सालों के अंदर आप सभी को पता लगेगा कि एक्चुअली इसकी क्या वैल्यू है। एंड गाइस अब हम बात करते हैं pi network वर्सेस बिटकॉइंस के बारे में कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है, आपको pi network किस तरीके से एक बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकता है अपनी ब्लॉकचेन के अंदर। तो यहाँ पे बताया जा रहा है जो मैक्सिमम सप्लाई है वो pi network के अंदर वो है 100 बिलियन के आसपास आप सभी को देखने को मिलेगा, क्योंकि ये S C P as a technology पे काम करता है, ठीक है। और बात की जाए बिटकॉइन के बारे में तो यहाँ पे 21 मिलियन के आसपास हमें देखने को मिलता है, जो कि बहुत बहुत कम है। और ये जो टेक्नोलॉजी यूज़ करता है प्रूफ ऑफ वर्क बोलते हैं, पी ओ डब्ल्यू, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पे वन ब्लॉकचेन है फाइव सेकंड के अंदर और यहाँ पे वन ब्लॉकचेन है टेन मिनट्स के अंदर। तो आप एक डिफरेंस देखो कि एक ब्लॉक को कंप्लीट करने के लिए टेन मिनट लग रहे हैं और यहाँ पे एक ब्लॉक को कंप्लीट करने के लिए पाँच सेकंड लग रहे हैं। तो कितना डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। और ट्रांजैक्शंस की बात करें तो एक हज़ार ट्रांजैक्शन जो है आप सभी को सेकंड्स के अंदर देखने को मिलेगी और उसके साथ यहाँ पे जो नॉट्स होंगे थ्री सिक्स फोर के आसपास जाएंगे। बट यहाँ पे जब सात ट्रांजैक्शन होगी तो वहाँ पे जो नॉट्स जाएंगे वो ट्वेल्व जाएंगे। तो डिफरेंस आप खुद देखो कितना बड़ा डिफरेंस हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये सारी चीज़ें होती हैं एक तरीके से ब्लॉकचेन। ब्लॉकचेन जो होती है बेसिकली कितनी आप अच्छी बनाते हो, कितनी आप पावरफुल बनाते हो और कितना टाइम लेके बनाते हो, वो भी सारी चीज़ें मैटर करती हैं। इस वजह से देख के लगता है कि pi network बहुत अच्छा खासा परफॉर्म करने वाला है अपने आने वाले फ्यूचर के अंदर। और दोस्तों आप सभी यहाँ पे देखते हो किस तरीके से चाइना के अंदर वेब थ्री का एक प्रॉपर कॉन्फ्रेंस होने जा रहा है, जिस चीज़ की स्टार्टिंग हो चुकी है। ये इस टाइप का कुछ स्क्रीन आप सभी को देखने को मिलेगा और आप सभी को मैं पहले भी दिखा चुका हूँ किस तरीके से ये प्लानिंग कर रहे हैं कि क्या-क्या चीज़ें लाने वाली है। और आउटसाइड कंट्रीज़ के अंदर भी आप देखो किस तरीके से प्रमोशन करते हैं, बड़ी-बड़ी एक्सपेंसिव कार्स के अंदर भी pi network का प्रमोशन हमें डेली बेसिस पे देखने को मिलता है और बार्टर सिस्टम तो आजकल हमें नॉर्मल देखने को मिलता है। दोस्तों अब हम बात करने जा रहे हैं जो मैंने आप सभी को स्टार्टिंग में बोला था किस तरीके से इलॉन मस्क प्रमोट करने जा रहे हैं pi network को। यहाँ पे आर्टिकल आ चुका है, Elon Musk denial of Dogecoin ownership raise concern for Pi network community. यहाँ पे बताया जा रहा है जो इलॉन मस्क है वो डिनायल कर रहे हैं, मना कर रहे हैं कि अब मैं डॉज कॉइन की ऑनरशिप नहीं लूंगा, इसको सपोर्ट नहीं करूंगा। और जो नेक्स्ट टारगेट बन रहा है वो pi network बन रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप सभी को पता है कितने ज़्यादा यूज़र बेस है और कितना ज़्यादा ये एक्टिव है और कितने सारे लोग इसको डेली बेसिस पे फॉलो करते रहते हैं। और ट्विटर पे भी ये हर दिन हमें देखने को मिलता है, मैक्सिमम हमें देखने को मिलता ही रहता है। यहाँ पे बताया जा रहा है Pi network users worry about potential impact on Pi coin investment. तो यहाँ पे अभी बहुत सारे लोगों को टेंशन भी है pi को लेके, बहुत सारे लोगों को मोटिवेशन भी है pi को लेके। दोनों टाइप के लोग अभी के टाइम में मार्केट के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। बताया जा रहा है Tesla CEO Elon Musk has Vehemently denial allegation of ownership Dogecoin wallets. यहाँ पे इलॉन मस्क ने साफ साफ यहाँ पे मना कर दिया है इसके अंदर ट्रेडिंग करने से, और मतलब कि एक तरीके से बैड इम्पैक्ट हमें यहाँ पे देखने को मिला है। और इलॉन मस्क एक ऐसे बंदे हैं जिस भी क्रिप्टो करेंसी पे या जिस भी शेयर पे अपना हाथ रख दे वो रातों रात ऊपर चले जाता है, चाहे वो कितना भी डूबा क्यों ना हो और चाहे कितनी अच्छी कंपनी क्यों ना हो, उसके बारे में एक भी नेगेटिव पॉइंट बोल दिया वो रातों रात डाउनफॉल में चली जाती है। ये पावर है इलॉन मस्क की। और according to the court records, अभी के टाइम में कोर्ट के कुछ रिकॉर्ड्स आए हैं जहां पे टू वॉलेट्स एसोसिएशन की बात की जा रही है। मस्क ने एलिगेशन लगाया है कि sold a staggering 1.4 billion Dogecoins equivalent to over 1 to 4 million dollars within a span of just two days in April. मतलब कि सिर्फ और सिर्फ दो दिन के अंदर, अप्रैल के महीने के अंदर इतना बड़ा एक तरीके से स्पैम वगैरह हुआ है, मतलब बहुत बड़ा फ्रॉड टाइप का हुआ है जो कि बताया जा रहा है। This transaction have raise suspicions of market manipulation and have draw the attention of Dogecoin investors. So basically ये मार्केट के अंदर एक बेकार प्रॉब्लम है जिससे कि लोगों को मैनिपुलेट किया जा रहा है। एंड जो ये दूसरी चीज़ बताई जा रही है, Elon Musk attorney Alex Shapiro has swiftly dismissed these claims as baseless and lacking constant evidence. Basically अपने आप में चल रहा है कि कोर्ट के कुछ अलग ऑर्डर्स आ रहे हैं और जो मार्केट में दिखाया जा रहा है वो गलत दिखाया जा रहा है, मतलब हर तरीके से किसी को एक्सपोज किया जा रहा है, किसी के एविडेंस दिए जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें मार्केट के अंदर चल रही है। Despite the legal defence the allegation have caused a ripple of concern among the Pi network community world wide. जैसा कि आप सभी को पता है अभी pi network किस तरीके से आगे निकल रहा है, चाहे हम फैन फॉलोइंग की बात करें, डाउनलोडर्स की बात करें या पॉपुलैरिटी की बात करें, तो वहाँ पे pi network हमें ज़्यादा देखने को मिलता है। आप खुद सोचो जो pi network के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो आगे बहुत सारी क्रिप्टो करेंसीज के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर ही चुके हैं, जैसे कि बिटकॉइंस की हम बात करें, रिपल्स की बात करें, मतलब ऐसे लोग तो है नहीं कि सिर्फ वो सिर्फ pi network को ही माइन कर रहे हैं या pi network में अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, अलग अलग जगह कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इसका जो कम्युनिटी है पूरे वर्ल्ड वाइड लेवल पे चल रहा है, क्योंकि पाँच करोड़ के आसपास तो एक्टिव है जो डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ करते हैं, बट टोटल जो लोग हैं सौ मिलियन से ऊपर के लोग हैं, मतलब दस करोड़ से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो pi network के साथ जुड़ चुके हैं। बट वो ऐसा नहीं है कि एक्टिवली कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ करते हैं, बहुत सारे लोग एक्टिविटीज़ नहीं करते, बट पाँच करोड़ के आसपास का ऐसा नंबर निकल के आया है जो लोग डेली बेसिस पे माइनिंग या एक्टिविटीज़ करते रहते हैं, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पे बताया जा रहा है Elon Musk denial of Dogecoin ownership introduce uncertain and dampers the enthusiasm of Pi network users. तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक pi network को एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिलती है। तो ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि आने वाले टाइम के अंदर जैसे ही Pi network as a launch होगा, ओपन मेननेट आएगा, अलग अलग एक्सचेंजेस पे हमें देखने को मिलेगा, तो उसके बाद जैसे ये अच्छा परफॉर्म करेगा तो इलॉन मस्क और भी बड़े बड़े लोग इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे और इसके साथ जुड़ के काम करेंगे, क्योंकि जिसके पास एक यूज़र बेस होता है उसके साथ हर कोई जुड़ना चाहता है, ठीक है, क्योंकि उसको भी बेनिफिट होगा, क्योंकि अगर कोई भी चीज़ इलॉन मस्क लॉन्च करेंगे तो उनको भी बेनिफिट होगा क्योंकि इनके पास यूजर्स हैं।
और लोगों को भी बेनिफिट होगा। अगर इलॉन मस्क इसके साथ जुड़ेंगे तो लोगों को और भरोसा आएगा कि हाँ ये और आगे जा सकता है। तो हर तरीके से हर तरीके से जो लोगों को बेनिफिट होगा, इलॉन मस्क को बेनिफिट होगा, pi network को बेनिफिट होगा, प्रॉपर ये एक तरीके से हमें बॉन्डिंग और चेन बनती हुई देखने को मिलेगी। और ये सब चीज़ें पॉसिबल हंड्रेड परसेंट हो सकती है क्योंकि pi network ने अपना बहुत अच्छा खासा नाम अभी मार्केट के अंदर बना चुका है। सो दोस्तों इसी आर्टिकल के बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी लिखी गई हैं। सो आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आई होंगी। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पे सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।